हेलो डियर लर्नर, जय हिंद सभी को। स्वागत है आप सभी का आज के इस न्यू वीडियो PSYCHOLOGY यानी कि मनोविज्ञान जो कि बाल विकास से संबंधित है, MCQ SERIES 6 जो PSYCHOLOGY से संबंधित है। इससे पहले 5 एमसीक्यू बनाई जा चुकी हैं, उन्हें भी आप ज़रूर देखिए, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस आपको उनमें मिलेंगे। अ, इसमें भी आपको एप्लीकेशन बेस्ड मिक्स क्वेश्चंस मिलेंगे जो किसी भी परीक्षा के लिए उपयोगी प्रश्न मिलेंगे आपको। तो कंटिन्यू बिना स्किप किए देखते रहिए ताकि आप पूरी जानकारी को प्राप्त कर सकें। इससे पहले जितने भी वीडियोज बनाए जा चुके हैं उन सभी का, अ, PLAYLIST का लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उन्हें भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही चैनल में PLAYLIST में जाएंगे तो वहाँ भी सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। ये रहा आज का हमारा पहला सवाल। इससे पहले यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें एंड ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आज की सीरीज का कि निम्नलिखित में से कौन सा मस्तिष्कीय क्षेत्र व्याकरण एवं भाषा उत्पादन का कार्य करता है। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए ब्रोकाज एरिया यानी कि ब्रोकाज क्षेत्र, ऑप्शन बी फ्रंटल लोब हमारा जो फ्रंटल, अ, खंड जो सामने वाला होता है, ऑप्शन सी पश्च मस्तिष्क की खंड जो कि पेरियंटल लोब होता है, ऑप्शन डी ऑसिपिटल खंड। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, Broca's area से रिलेटेड है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2 कि इन कथनों में से आप किससे सहमत हैं। बहुत ध्यान से कथन को पढ़िएगा और किससे सहमत है एक अप्रोप्रिएट देखना है कि आप एक शिक्षक हैं तो आप किससे सहमत होंगे। आप देखिए हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए, एक बच्चा अनुत्तीर्ण होता है क्योंकि सरकार विद्यालयों में पर्याप्त तकनीकी संसाधन प्रदान नहीं कर रही है। ऑप्शन बी, एक बच्चे की असफलता के लिए वंशानुक्रम घटकों को प्रत्यक्ष रूप से जिम्मेदार ठहराया जा सकता है जिसे उसने अपने माता-पिता से अर्जित किया है। ऑप्शन सी, एक बच्चे की असफलता व्यवस्था तथा बच्चे के प्रति प्रतिक्रिया करने में इसकी असमर्थता का एक प्रतिबिंब है। ऑप्शन डी, एक बच्चे के असफलता मुख्य रूप से माता-पिता की शिक्षा तथा आर्थिक स्तर में कमी के कारण है। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer. कह रहा है कि एक बच्चे की असफलता, देखिए अगर बच्चा सफल हो जाता है ना तो व्यवस्था जिम्मेदार होता है। एक बात का हमेशा ध्यान रखिए, सवाल हमेशा बार-बार कभी भी पूछता है कि बच्चा अगर फेल हो जाता है, असफल हो जाता है तो कौन जिम्मेदार होता है? हमारी व्यवस्था ठीक नहीं थी, हमारा सिस्टम ठीक नहीं था, बाकी वो, वो किसी भी तरीके का रहा हो, क्योंकि हमारी जिम्मेदारी है, हमारे पास संसाधन है, हमारे पास सारी चीज़ें हैं कि उसको बेहतर बनाना, इसलिए option C is the correct answer.
क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए कि नूतन निर्माण तथा नवीन चिंतन करने वाला बालक कैसा होता है, यानी कि जो आ, कुछ आ, नया काम करता है, कुछ नया क्रिएशन करता है, नई थिंकिंग करता है, तो कैसा बालक होता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मंदबुद्धि, ऑप्शन बी प्रतिभाशाली, ऑप्शन सी सृजनात्मक, ऑप्शन डी व्यवहारिक रूप से अच्छा। हमारे पास सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, यानी कि सृजनात्मक होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर जो आपके सामने है कि जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तब उसे कहते हैं। जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तब उसे कहते हैं। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए भाषा निर्धारण, ऑप्शन बी संज्ञानात्मक पक्षपात, ऑप्शन सी सामाजिक भाषाई उद्ग्रत, ऑप्शन डी संस्कृति प्रवृत्ति। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, भाषा निर्धारण यानी कि लैंग्वेज डिटर्मिनेशन। क्योंकि भाषा द्वारा प्रभावित होती है जब हमारी सोचने की प्रक्रिया, तो सीधी सी बात है लैंग्वेज डिटर्मिनेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए कि दूरस्थ वस्तुओं वस्तुओं या घटनाओं के बारे में सोचना क्या कहलाता है। यानी कि जब व्यक्ति, जैसे कि आप अपने घर पर हैं और आप कहीं दूर दराज चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, कोई घटना या कुछ भी, तो वो क्या कहलाता है आपका सोचना। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए स्मृति यानी कि मेमोरी है, ऑप्शन बी चिंतन यानी कि थिंकिंग है, ऑप्शन सी कल्पना यानी कि इमेजिनेशन है, या फिर ऑप्शन डी संवेग यानी कि इमोशन है। तो हमारा सही जवाब होगा option C is the correct answer, कल्पना। देखिए यहाँ नहीं है, देखिए कोई घटना के बारे में जब आप सोचते हैं ना तो इमेजिन कर रहे होते हैं उसे कि यार वो ऐसा हो सकता है, एक प्रकार का टेंटेटिव सॉल्यूशन निकाल रहे हैं, कोई घटना घट जाती है, आप बोलते हैं ना यार हो सकता है इसका ये ये कारण है, तो वो एक प्रकार का इमेजिन कर रहे होते हैं, आप एग्जैक्ट थोड़ी बता रहे होते हैं, वो आपका इमेजिनेशन है। इसलिए option C is the correct answer. Question number six देखिए, छठवां प्रश्न जो आपके सामने है, शिक्षण हेतु मानसिक उद्दोलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके सुधार हेतु किया? मानसिक उद्दोलन का मतलब क्या है? ब्रेन स्टॉर्मिंग मॉडल, तो उसका प्रयोग निम्न में से किसके सुधार हेतु किया जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए समझ के सुधार के लिए, ऑप्शन बी अनुप्रयोग, ऑप्शन सी सृजनात्मकता, ऑप्शन डी समस्या समाधान। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, समस्या समाधान के सुधार हेतु हम ब्रेन स्टॉर्मिंग का प्रयोग करते हैं मॉडल का। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, सातवां प्रश्न जो आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन ऋणात्मक पुनर्बलन के लिए सही कथन है। यहाँ ऋणात्मक पुनर्बलन पुनर्बलन की बात चल रही है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए ऋणात्मक पुनर्बलन तथा दंड दोनों एक ही है।
ऑप्शन बी, ऋणात्मक पुनर्बलन की उपस्थिति से अनुक्रिया के दोहराने की संभावना बढ़ जाती है। ऑप्शन सी, ऋणात्मक पुनर्बलन अवांछित अनुक्रिया के घटित होने की संभावना को घटाता है। ऑप्शन डी, ऋणात्मक पुनर्बलन वांछित अनुक्रिया के घटित होने की संभावना को बढ़ाता है। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer. कह रहा है कि ऋणात्मक पुनर्बलन अवांछित अनुक्रिया के घटित होने की संभावना को घटाता है। यानी कि देखिए, पुनर्बलन कब दिया जाता है? हम तभी देते हैं जब सामने वाला कोई कार्य कर देता है या एक्टिविटी कर देता है या कुछ करके ले आता है कि प्रोजेक्ट पूरा कर लेता है या कुछ भी आपने कहा और किया, फिर आपने पुनर्बलन दिया। अब आप अगर उसने गलत किया या अवांछित एक्टिविटी की, अननेसेसरी की, तो आप ऋणात्मक पुनर्बलन देंगे तो उसको घटाया जा सकता है। ऐसा थोड़ी है कि बढ़ाएंगे, एक संभावना को घटाता है। इसलिए option C is the correct answer. Question number आठवां देखिए कि सीखी गई बात को धारण करने और पुनः स्मरण करने की, अ, करने में असफल होना क्या कहलाता है। यानी कि जो हम अ, कोई बात सीख लेते हैं तो उसको धारण करने और पुनः स्मरण करने में अगर, अगर हम सफल होते हैं तो वो क्या कहलाता है, यानी कि हम क्या हो चुके हैं। वो एक धारण है, ऑप्शन बी एक स्मरण है, ऑप्शन सी चिंतन है, ऑप्शन डी विस्मरण है। हमारा सही जवाब होगा option D is the correct answer. अरे सीधी सी बात है, जब आप असफल हो रहे हैं पुनः स्मरण करने में, इसका मतलब आप भूल चुके हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संवेग है। यानी कि यहाँ पर इमोशन की बात चल रही है कि चार में से एक होगा। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए उद्दीपन यानी कि स्टिमुलस, ऑप्शन बी स्मृति यानी कि मेमोरी, ऑप्शन डी ध्यान यानी कि अटेंशन, या फिर ऑप्शन डी डर यानी कि फियर। तो हमारा सही जवाब होगा option D is the correct answer. डर जो है, जैसे कि डर हो गया, खुशी हो गया, उल्लास हो गया, दुख हो गया, ये सब क्या हमारे इमोशंस हैं। क्वेश्चन नंबर दस जो आपके सामने है कि एक छात्र पढ़ रहा है, ध्यान दीजिए, एक छात्र पढ़ रहा है और उसका नाम लेकर किसी ने बुलाया तो निम्न में से किस संवेदना द्वारा वह अपनी अनुक्रिया प्रकट करेगा। मतलब एक छात्र पढ़ रहा है बैठ करके मस्त एकदम, उसका नाम लेकर के किसी ने बुलाया तो निम्न में से किस संवेदना द्वारा वह अनुक्रिया प्रकट करेगा। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दृष्टि संवेदना, ऑप्शन बी ध्वनि संवेदना, ऑप्शन सी प्रत्यक्षण संवेदना, ऑप्शन डी स्पर्श संवेदना। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, ध्वनि संवेदना। अब जब कोई बुलाएगा तो ध्वनि ही ना बुलाएगा, बुलाना का मतलब अब उसने बुलाया, उसका नाम लेकर बुलाया, मान लीजिए कि उसका नाम श्याम, बोले श्याम इधर आ जाओ, तो उसने क्या किया, साउंड गया ना, तो ध्वनि संवेदना हुई, इसलिए option B is the correct answer.
अब देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारहवां प्रश्न जो आपके सामने है कि निम्न में से बाह्य अभिप्रेरणा का उदाहरण है, यानी कि जो एक्सटर्नल मोटिवेशन होता है उसका। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, मैं अपना गृह कार्य करना पसंद करती हूँ क्योंकि यह बहुत आनंददायक है। ऑप्शन बी, मैं बहुत अधिक सीखती हूँ जब मैं अपना गृह कार्य करती हूँ। ऑप्शन सी, मैं अपना गृह कार्य पूरा करती हूँ क्योंकि शिक्षक प्रत्येक नियत कार्य के लिए हमें अंक देते हैं। ऑप्शन डी, गृह कार्य से मैं अपनी धारणाओं को अच्छी तरह समझ पाती हूँ। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, क्योंकि लास्ट में लिखा हुआ है, पूरा पूरा पढ़ देते हैं, मैं अपना गृह कार्य पूरा करती हूँ क्योंकि शिक्षक प्रत्येक नियत कार्य के लिए अंक देते हैं। अंक देना मतलब क्या हो गया? अब ये एक मोटिवेशन हो गया जो एक्सटर्नल हो गया। शिक्षक क्या है, अंक देंगे तो उसके आधार पर आप क्या करते हैं, आपका गृह कार्य को पूरा करते हैं, तो इसलिए हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बारहवां प्रश्न देखिए कि रुचि का संबंध है अटेंशन, सॉरी इंटरेस्ट, जो रुचि है इंटरेस्ट जिसको इंग्लिश में कहते हैं, उसका रिलेशनशिप किससे है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए योग्यता यानी कि एबिलिटी, ऑप्शन बी अवधान यानी कि अटेंशन, ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, attention. ये देखिए रुचि हम जिस तरफ हमारा ध्यान उसी तरफ जाता है जिसमें हमारा इंटरेस्ट होगा। ऐसे ही हम फालतू में कहीं पर भी ध्यान नहीं लगाते हैं, हमारा इंटरेस्ट एरिया होगा तभी हम वहाँ पर अटेंशन दे पाएंगे, और ख़ास करके एक लंबा अटेंशन, देर तक अटेंशन, तो वो हमारा इंटरेस्ट एरिया को दर्शाता है, इसलिए ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि हमसे कुछ लोग लंबे हैं। ध्यान से पढ़े, ध्यान से सुनिएगा, पढ़िएगा कि हमसे कुछ लोग लंबे हैं, कुछ लोग काले हैं, कुछ लोग छोटे हैं, कुछ लोग गोरे हैं, कुछ लोग मजबूत हैं एवं कुछ लोग कमजोर हैं। यह कथन किससे संबंधित है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए बुद्धि व लैंगिक विभिन्नता, ऑप्शन बी बुद्धि व प्रजाति विभिन्नता, ऑप्शन सी वैयक्तिक विभिन्नता, या फिर ऑप्शन डी प्रगतिशीलता। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, वैयक्तिक विभिन्नता। इंडिविजुअल डिफरेंसेस कहते हैं कि हमसे कुछ लोग लंबे हैं, बिल्कुल, अरे लंबे होंगे भैया, वो इंडिविजुअल डिफरेंसेस है। तुम पाँच फुट के हो, आठ फुट का होगा, तुम दो सौ किलो के हो सकते हो, वो चार सौ किलो का हो सकता है, या एक एग्जाम्पल के तौर पर आप पचास किलो के हो सकते हैं, वो सौ किलो का हो सकता है। तो अपना इंडिविजुअल डिफरेंसेस है, उसका जैसा मोटापा है, लंबाई है, चौड़ाई है, गोरापन है, या उसकी बुद्धि में बहुत सारा इंडिविजुअल डिफरेंसेस होता है। तो इसलिए option C is the correct answer.
क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, चौदहवां प्रश्न जो आपके सामने है कि यदि एक बालक पड़ोस के दादाजी को सम्मान से बुलाता है तो उसके अंदर गुण है। आप खुद ही देख लीजिए, आप, आप अगर पड़ोस के किसी चाचा जी को, दादाजी को या दादी चाची को किसी को सम्मान करते हैं तो आपके अंदर कौन सा गुण होगा? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए शैक्षिक गुण, ऑप्शन बी सांस्कारिक गुण, ऑप्शन सी चिकित्सीय गुण, ऑप्शन डी वैचारिक गुण। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, सांस्कारिक गुण है ये। ये हमारे संस्कार हैं, हम सम्मान करते हैं किसी का क्योंकि हमें सिखाया गया है, और ये हर जगह नहीं मिलता, ये हमारे परिवार से मिलता है। संस्कार की शिक्षा हमें परिवार से मिलती है जो कि अनौपचारिक शिक्षा कहलाती है, और ये हमें आगे तक बढ़ने में बहुत मदद करती है, कहीं पर भी एडजस्टमेंट करने में बहुत मदद करती है। इसलिए option B is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 15, पंद्रहवां प्रश्न जो आपके सामने है कि कौन से मनोवैज्ञानिक ने अपनी पुस्तक हेरिडिटरी जीनियस में व्यक्तिगत भेद का वैज्ञानिक ढंग से विवेचन प्रस्तुत किया है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए आलपोर्ट ने, option B, B, Beegi and Hunt ने, ऑप्शन सी जीन पियाजे ने, option D sir Francis Galton ने। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, sir Francis Galton ने। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, सोलहवां प्रश्न, सृजनात्मक बुद्धि है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए विचारों का विश्लेषण और मूल्यांकन करने की क्षमता, ऑप्शन बी क्रियान्वयन करने की क्षमता, ऑप्शन सी नवीन रचना करने की क्षमता, ऑप्शन डी कल्पना करने की क्षमता। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, नवीन रचना। जहां पर भी क्रिएटिविटी हो वहां पर नयापन से संबंधित शब्द होगा, ये बिल्कुल आप दिमाग में रखिए। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, प्रत्येक व्यक्ति होता है, बिल्कुल व्यक्ति तो होता है, लेकिन कैसा, कौन, क्या, देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन हैं, ये रहे आपके सामने। ऑप्शन ए सामाजिक, ऑप्शन बी व्यवहारिक, ऑप्शन सी चिंतनशील, ऑप्शन डी अद्वितीय। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, अद्वितीय। प्रत्येक व्यक्ति यूनिक होता है, हर व्यक्ति सामाजिक होगा जरूरी नहीं है, हर व्यक्ति व्यवहारिक होगा जरूरी नहीं है, हर व्यक्ति चिंतनशील होगा जरूरी नहीं, लेकिन अद्वितीय जरूर होगा, यूनिकनेस जरूर होगा। आप पता करके देखिए, आप में उससे डिफरेंसेस जरूर मिलेंगे, तो उसी को हम यूनिकनेस कहते हैं। इसलिए क्वेश्चन नंबर 17 का सही जवाब option D is the correct answer, अद्वितीय, यूनिक। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 18, अठारहवां प्रश्न जो आपके सामने है कि जब कोई व्यक्ति भौतिक, व्यावसायिक तथा सामाजिक वातावरण के साथ अनुकूलन नहीं कर पाता है तब उसे क्या कहते हैं? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए समायोजन, ऑप्शन बी परिवर्तन, ऑप्शन सी कुसमायोजन, ऑप्शन डी सहनशीलता। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, कुसमायोजन। अरे जब नहीं कर पा रहा तो सीधी सी बात है कुसमायोजन होगा, अगर वो कर लेता तो एडजस्टमेंट हो जाता।
क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, 19वां प्रश्न कि एकाग्रता, जिसको हम अटेंशन कहते हैं, कंसंट्रेशन कहते हैं, समय के साथ मेल बैठाने के लिए एक दत्त कार्य को पूरा करने के लिए आवंटित समय को घटाना और चरणबद्ध तरीके से इस एकाग्रता समय को बढ़ाना निम्नलिखित में से किस प्रकार के विकार से निपटने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए एकाग्रता ह्रास अति अतिक्रियाशील विकार यानी कि ADHD, attention deficit hyper active, यहाँ पर जहाँ हाइपर एक्टिव लिखा है यहाँ पर होना चाहिए हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, ये टाइपिंग मिस्टेक है, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन बी है अशांतकारी व्यवहार संबंधी विकार यानी कि डिस्टर्ब्ड बिहेवियर डिसऑर्डर है। ऑप्शन सी डिस्फेजिया है। ऑप्शन डी संवेदी एकीकरण विकार है, सेंसरी इंटीग्रेशन डिसऑर्डर। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, ADHD यानी कि attention deficit hyper activity disorder. Question number twenty, बीसवां प्रश्न जो आपके सामने है कि इरफान खिलौने तोड़ता है तथा उसके अवयवों को देखने के लिए उसे अलग-अलग कर देता है, आप क्या करेंगे? तो इरफान कोई चीन की दीवार थोड़ी तोड़ दिया है, देखिए अब खिलौने ही तो तोड़ा है। अब देखते हैं कि अब सीधी सी बात है, उसका गुण है, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो करके सीखते हैं, तो आप क्या करेंगे अगर वो खिलौना तोड़ भी दिया, अलग-अलग करके देखता है, तो आप क्या करेंगे? हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए, इरफान को कभी भी खिलौने के साथ खेलने नहीं देंगे, क्यों भैया? ऑप्शन बी, सदैव कड़ी नज़र रखेंगे, ऐसा लग रहा है जैसे बहुत बड़ा अपराध कर दिया हो। ऑप्शन सी, उसकी जिज्ञासु प्रकृति को बढ़ावा देंगे तथा उसकी ऊर्जा को दिशा प्रदान करेंगे, ये जबरदस्त जवाब लग रहा है। ऑप्शन डी देखते हैं, उसे बताएंगे कि खिलौने नहीं तोड़ने चाहिए। क्यों तोड़ेगा नहीं तो खेलेगा कैसे? आजकल बच्चे होते ही हैं तो वो कुछ ना कुछ तो करते ही हैं। हमारा सही जवाब होगा option C is the correct answer, उसकी जिज्ञासु प्रकृति को बढ़ावा देंगे तथा उसकी ऊर्जा को दिशा प्रदान करेंगे। बिल्कुल तोड़ दिया है तो क्या हुआ भैया? तो कुछ देखिए, अगर वो अवयवों, अवयवों का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए कोई चीज़ होती है ना, उसके अलग-अलग पार्ट्स होते हैं, उस पार्ट्स को ओपन करता है, खोलता है, अलग-अलग करता है, तो इसका मतलब उसके पास एनालिटिकल थिंकिंग डेवलप हो रही है। सोचिए कि वो, अ, हर चीज़ को एक-एक पार्ट को समझने की कोशिश कर रहा है, तो इसलिए हमें उसको बढ़ावा देना चाहिए। ऐसा नहीं कि मतलब, उम, सदैव कड़ी नज़र रखेंगे कि, अ, पूरा, अ, देश का देशद्रोही घोषित हो गया है उसको तोड़ने से, तो इसलिए वो सब सही नहीं होगा। हमारा option C is the correct answer. Question number twenty one देखिए कि आधुनिक अनुदेशन सिद्धांतों का जनक किसे कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, मॉडर्न इंस्ट्रक्शन थ्योरीज, अ, का जनक किसे माना जाता है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। Option A Jean पियाजे, option B Skinner, option C Gagne, option D Vector. हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, Gagne.
क्वेश्चन नंबर 22, बाईसवां प्रश्न जो आपके सामने है कि संज्ञानात्मक क्रांति का अग्रदूत किसे माना जाता है? संज्ञानात्मक क्रांति का अग्रदूत किसे माना जाता है? चलिए देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। Option A Albert Bandura, option B Edgar Dale, option C Vygotsky, option D Kolesnik. हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 23, तेईसवां प्रश्न जो आपके सामने है कि ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास की दूसरी अवस्था की उम्र क्या है? तीन अवस्थाएं थी, आप बहुत अच्छे से जानते हैं कौन, इनएक्टिव, आइकॉनिक एंड सिंबॉलिक। तो दूसरी जो आइकॉनिक है उसकी एज क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए 18 महीने से 6 साल तक, ऑप्शन बी जीरो से 18 महीने तक, ऑप्शन सी जीरो से 6 साल तक, ऑप्शन डी दो से सात साल तक। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, 18 महीने से 6 साल तक। अब देखिए तीनों को अलग-अलग देख लेते हैं। जैसा कि जो हमारा इनएक्टिव होता है, इनएक्टिव का क्या होता है? वो होता है जीरो से 18 महीने तक। आइकॉनिक का आपने देख ही लिया दूसरी अवस्था 18 महीने से 6 साल तक, और जो सिंबॉलिक होता है वो 6 साल से ऊपर होता है। तो यहाँ पर फिलहाल हमारी दूसरी अवस्था की उम्र क्या है? ऑप्शन ए 18 मंथ से 6 साल तक। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं कि कर्ट लेविन संबंधित हैं। कर्ट लेविन एक वैज्ञानिक हैं जो कि देखते हैं मनोवैज्ञानिक, किससे संबंधित है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अधिगम का क्षेत्र सिद्धांत, ऑप्शन बी अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, ऑप्शन सी सूचना प्रक्रियाकरण का सिद्धांत, ऑप्शन डी संज्ञानात्मक सिद्धांत। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, अधिगम का क्षेत्र यानी कि फील्ड थ्योरी इन्होंने दी है, इसलिए option A is the correct answer. बाकी अंतर्दृष्टि का सिद्धांत तो आप जानते हैं, कोहलर एंड कोफका ने इनसाइट थ्योरी दी, जो गेस्टाल्ट से उनका जन्म हुआ और गेस्टाल्ट के जन्मदाता वर्दाइमर थे। इसके अलावा सूचना प्रक्रिया करण का सिद्धांत, संज्ञानात्मक सिद्धांत जो कि इससे अलग रिलेटेड हैं पूरे, जो संज्ञानात्मक सिद्धांत जिन पियाजे से हैं, एंड जो सूचना प्रक्रियाकरण है वो जॉर्ज करके कोई हैं, तो इनसे संबंधित है ये। तो हमारा फिलहाल कर्ट लेविन संबंधित है, option A is the correct answer, अधिगम का क्षेत्र सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए कि मानसिक प्रक्रियाओं का सामूहिक नाम है, यानी कि जो हमारी मानसिक क्रियाएं होती है, मेंटल प्रोसेस होती हैं, उन, उन सभी में जो जो चीज़ें एक्टिवेट होती हैं उन सबको मिला करके क्या बोलते हैं हम। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए व्यवहार, ऑप्शन बी अधिगम, ऑप्शन सी संज्ञान, ऑप्शन डी परिवर्तन। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, संज्ञान। क्योंकि देखते हैं आप चिंतन करते हैं, इमेजिनेशन करते हैं, इमेज बनाते हैं, प्रोसेस करते हैं, सोचते हैं, समझते हैं, तो ये सब हमारा उन सब का मिला जुला रूप हमारा संज्ञान है। तो ये आज के हमारे 25 क्वेश्चंस, आशा करता हूँ कि आपके एग्जाम से रिलेटेड होंगे। ऐसे, ऐसे भी प्रश्न आते हैं और ये जितने भी प्रश्न आपको मिल रहे हैं ये आए हुए प्रश्न हैं।
पुराने एग्जाम में, जो कि आपके किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोई भी आप एग्जाम दीजिए, PSYCHOLOGY का प्रश्न कोई ना कोई पूछ ही लेता है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिए वीडियो को, साथ ही दोस्तों तक भी शेयर करिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.